नमस्कार, आपका स्वागत है अपने चैनल चेतना मंच पर और आप इस समय हैं हमारे विशेष कार्यक्रम Khas Mulaqat में। बचपन में आकाशवाणी पर एक कार्यक्रम आप लोगों ने खूब सुना होगा। कार्यक्रम का नाम था ग्राम संसार। छोटी सी उम्र में तमाम बुजुर्गों के साथ बैठकर के मुझे भी उस कार्यक्रम को सुनने का सौभाग्य प्राप्त हुआ है और आज भी जब भी मौका लगता है मैं ग्राम संसार जरूर सुनता हूं। ग्राम संसार कार्यक्रम का हमारे बचपन से लेके जवानी तक जो संचालन करते थे, जो उसकी एंकरिंग करते थे, उनमें से एक हैं मुंशी भाई। मुंशी भाई मेरे बचपन से लेकर आज तक मेरे फेवरेट रहे हैं। मैं उनके संचालन का, उनके प्रस्तुतिकरण का, उनकी एंकरिंग का मुरीद रहा हूं, फैन रहा हूं। आज सौभाग्य है कि वो चेतना मंच के स्टूडियो में हैं। मुंशी भाई को हमने विशेष रूप से अपने दर्शकों से बात करने के लिए आमंत्रित किया है। अब बिना आपका समय खराब किए मैं सीधे ले चलता हूं आपको मुंशी भाई के पास। मुंशी भाई राम राम।
राम राम। और सबसे पहले सब सुनने वाले बहन भाइयों को राम राम। रघुवंशी भाई, भाई आज हम आपके स्टूडियो में आए हैं और आप मेरे से क्या पूछना चाहेंगे, आप पूछ सकते हैं।
जी भाई। मुंशी भाई, मैं तो बहुत गदगद हूं आज आपके दर्शन करके और अपने दर्शकों से आपको मिलवा करके। आप ये बताइए कि आकाशवाणी का ये कार्यक्रम ग्राम संसार आपने कब ज्वाइन किया था?
मैं 5 फरवरी 1970 को रेडियो से जुड़ा था, जब मेरी उम्र महज 21 साल की थी।
अच्छा।
21 साल की उम्र में मैंने ये प्रसारण शुरू किया और उसके बाद धीरे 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 पश्चिमी उत्तर प्रदेश, हरियाणा, राजस्थान तक लोगों से जुड़ते रहे। बाहर भी जाते थे रिकॉर्डिंग करने के लिए और लोगों से मिलते थे। लोगों का प्यार इतना मिला, इतना मिला, बहुत प्यार मिला, बहुत लोग रेडियो से जुड़ते चले गए।
आप पूरे हिंदुस्तान में मुंशी भाई के नाम से प्रसिद्ध हैं, तो क्या आप घर में भी मुंशी भाई हैं?
हाँ, अब ये भी एक कहानी अलग है, ये बता देता हूँ आपको।
<laughs> जी जी जी।
मेरा नाम तो बलबीर सिंह सहरावत है, मेरा दिल्ली में है गांव, बावाना गांव है, लेकिन रेडियो की तरफ से नाम मेरा मुंशी भाई रखा गया और फिर सब असली नाम तो भूल गए, मुंशी भाई कहने लगे, मुंशी भाई कहने लगे।
जी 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 जी। मुंशी भाई, मुंशी भाई। आपको घर में भी मुंशी भाई से बुलाते हैं?
हाँ हाँ, घर में भी आपको एक किस्सा सुनाता हूँ।
जी।
मेरे पिताजी इंट्रोडक्शन कराने लगे कि एक आए हुए थे, तो वो कह रहे थे कि जी वो मुंशी भाई को देखना है। फिर वो कहना भाई ये है वो मुंशी भाई। <laughs>
<laughs>
तो ये भी बड़ा किस्सा है इस बात पर भी।
1970 से प्रारंभ करके आप कब तक इस कार्यक्रम के साथ जुड़े रहे?
मैंने 2014 तक, यानी 44 साल तक 44 साल तक ये 44 साल तक के मैं इसे प्रसारण से जुड़ा रहा अपने ग्राम संसार से, और लोगों से प्यार भी बहुत मिला, क्योंकि हमने एक प्रोग्राम शुरू किया था फ़ोन इन कार्यक्रम, यानी सीधे फ़ोन से हम अपने श्रोताओं से जुड़ते थे।
क्या बात है, क्या बात है, फोर्टी फोर इयर्स।
उसमें हमारे जैसे जम्मू कश्मीर में हमारे फौजी हैं वो सुनते थे, तो वो फ़ोन करने के लिए हमारे सीधे बात करने के लिए एसटीडी कॉल होती थी, उससे आते थे और वो कहते हैं मुंशी भाई राम राम, मैं फलानी जगह से बोल रहा हूँ जम्मू कश्मीर से, और मैं यहाँ एसटीडी से बोल रहा हूँ आपसे।
जी हाँ। राम हाँ।
तो भाई हमारा भी सीना चौड़ा हो जाता था जब अपने फौजियों से बात करते थे।
बिल्कुल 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 बिल्कुल।
और फिर वो कहते थे जी एक देशभक्ति की फौजी मेहर सिंह की रागनी सुनवा दो, वो फिर रागनी हम उनको सुनवाते थे। तो इस तरह से लोगों से बहुत प्यार मिलता था। कभी फ़ोन इन में एक डॉक्टर साहब थे पानीपत से, उन्होंने बातचीत की, फिर कहना है मेरी मिसेज भी बात करना चाहती है, मका जी उनसे भी करा देते। फिर कहने मेरी बेटी भी बात करना चाहती है, मैं चलो। तो लोगों को बड़ा मतलब ये था कि हमारे से बात करने में उनको भी आनंद आता था और हमें भी अपने श्रोताओं से जब बात करते थे तो हम भी गदगद हो जाते थे। तो इस तरह से हमारा प्रोग्राम
रागनी और गीत खासतौर से पश्चिमी उत्तर प्रदेश, हरियाणा, राजस्थान, इस क्षेत्र में खूब सुने जाते हैं, लेकिन ये लोकगीत है मूलतः, और लोकगीत के विषय पे आपका रिसर्च भी रहा होगा। ये लोकगीत प्रारंभ कहाँ से हुए, कुछ थोड़ा सा बताएंगे?
ऐसा है, लोकगीत तो हमारी संस्कृति में है परंपरागत। जैसे अपनी महिलाएं, आपने देखा होगा फागुन के महीने में फागुन के गीत गाती हैं।
जी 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 जी।
अच्छा, हमारे हाँ, सावन के महीने में सावन के गीत गाती हैं।
सावन के महीने में झूले के गीत। जी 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 झूले पे बैठ करके।
इस तरह इस तरह कार्तिक के गीत में नहाने के लिए जाती हैं तो कार्तिक के गीत गाती हैं कार्तिक के महीने में।
जी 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 जी।
इसी तरह से हमारी जो पुरुष थे वो उसमें पुरुषों में सांग का शौक था, सांग का शौक था और रात रात भर सांग चलता था और उसमें रागनी है।
हाँ, सांग का बड़ा शौक होता था। हाँ, मैं अपने दर्शकों के लिए बता दूं कि सांग यानी स्वांग भी उसको कहा जाता है। गांव में जो भैंसा बुग्गी होती थी, दो बुग्गी जोड़ करके एक बड़े से मैदान में उसको खड़ी कर, उनको खड़ी कर दिया जाता था। उसी से स्टेज तैयार होता था। उसके चारों तरफ लोग बैठते थे और बीच में बिना माइक के, बिना किसी बड़े इंस्ट्रूमेंट के, अपने गले से लगभग 500 मीटर, 1000 मीटर दूर तक लोगों को गाने वाला अपनी आवाज में पूरा किस्सा गा करके सुनाते थे। महिलाओं का रोल भी वही करते थे और पुरुषों का रोल भी वही करते थे। स्वांग की बात कर रहे थे हम।
बिल्कुल ऐसा है जैसे आप बता रहे हो, बाद में तखत आ गए, फिर तो चार तखत डाल देते थे, सांग होता था, चारों तरफ बैठ जाते थे।
जी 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 जी।
वहीं से परंपरा फिर हमारे सांगी हुए पुराने, और फिर उनके शिष्य होते चले गए, पंडित लक्ष्मी चंद हुए, पंडित मांगे राम हुए, फिर बाजे भगत हुए। तो इस तरह से हमारे पुराने सांगी थे। जैसे यहाँ पश्चिमी उत्तर प्रदेश में बलमत थे, बुल्ली बुल्ली सांगी थे।
बुल्ली सांगी थे, हाँ हाँ जी जी।
तो इस तरह से हमारे पुराने सांग की ये परंपरा रही और वहाँ वहीं से उसमें सभी तरह के थे, वो रागनी, चौबोला और तो वो सभी तरह के वो गीत गीत थे।
गीत
तो वो सब हमारी परंपरा से ये चलती आ रही है।
जी जी जी
और हम रेडियो पर भी बहरे तबील, चौबोला, रागनी, भजन, लोकगीत, ये जो हम महिलाओं को भी आमंत्रित करते हैं, मतलब रेडियो पे गाय महिला गायक जो हैं वो भी आती रही, वो इस तरह के गीत गाती थी।
जी, महिला गायकों को।
तो इस तरह से हमारा मिला जुला कार्यक्रम है और आप तो इसके शौकीन रहे हैं।
नहीं नहीं, मैं तो बिल्कुल सुनता रहा हूं, लेकिन एक बात बताइए, बचपन से मुझे एक जानकारी और चाहिए थी, हाँ। आज सौभाग्य से आप मिल गए। आ, हमेशा से आप कलाकारों को सीधे अपने आकाशवाणी स्टूडियो बुला करके गवाते थे या उनका गाई गवाई रिकॉर्डिंग को सुनवाते थे?
नहीं, हम पहले तो सीधा प्रसारण करते थे, जैसे हम यहाँ बैठे हैं, गायक यहाँ बैठे हैं, वो गा रहे हैं और सीधे ही हमारी बातचीत और गाना सीधा जाता था।
और वो गा रहे हैं, हाँ, ये बड़ी महत्वपूर्ण बात है।
हाँ, तो वो बाद में कुछ ऐसा हो गया रेडियो पे कि कोई प्रसारण में ऐसी बात किसी के थ्रू चली गई तो उस पर फिर ऑब्जेक्शन आ गया कि भाई इसको पहले रिकॉर्ड करो, अगर
ओके, लाइव लाइव में कोई गलत बात हो निकल गई किसी के मुंह,
वो निका हाँ, तो उस उस वजह से फिर उसको ऐसा किया भी गायक कलाकारों को अलग से रिकॉर्ड कर लो और आप अपनी बातचीत फिर बाद में करो, लाइव करो।
रिकॉर्ड कर लो, लाइव करो,
वो हमारी बातचीत तो लाइव हो जाए, लाइव, हाँ,
लाइव होती थी और कलाकार की गाई हुई रागनी रिकॉर्ड होकर के आती थी।
रिकॉर्ड होती थी, ये था।
ये आज काफ़ी ज्ञानवर्धन हुआ इस विषय में भी। मेरा मन बिल्कुल नहीं भर रहा है, बहुत सारी बातें हैं जो मुझे मुंशी जी से पूछनी है और आपके हिस्से की भी बातें पूछनी है। जल्दी ही हम मुंशी जी को किसी और रूप में आपके इसी चैनल चेतना मंच पर आमंत्रित करेंगे और पूछेंगे आपके द्वारा पूछे हुए सवाल, अपनी बात और उनकी पसंद की रागनियां भी सुनवाएंगे, भजन भी सुनवाएंगे, गीत भी सुनवाएंगे। जल्दी ही शुरू करेंगे लोकगीत और लोकगीतों से जुड़ा हुआ कार्यक्रम जिसका नाम है गांव संसार। और उस कार्यक्रम को आपके लिए लेकर के आएंगे आपके वही चहेते वही पसंदीदा एंकर और संचालक मुंशी भाई उस कार्यक्रम को लेकर आएंगे आपके लिए, और मैं और मुंशी भाई मिलकर के आपको दुनिया भर में प्रसिद्ध तमाम रागनियां, तमाम गीत, तमाम भजन सुनवाएंगे। आपसे ये वायदा रहा। मुंशी भाई, एक वायदा कर दीजिए हमारे दर्शकों से।
हाँ, हम आपको ये जो अभी रघुवंशी जी ने बताया, इस तरह का कार्यक्रम लेके आ रहे हैं। हम चाहते हैं हमारे पुराने जो श्रोता हैं, जो रेडियो से सुनते आ रहे हैं, वो ज़रूर हमारे से जुड़े। और अब हम आपसे विदा लेते हैं। सब सुनने वाले बहन भाइयों को राम राम।
राम राम।